Welcome to SS defence academy. Friends, SSC MTS के प्रीवियस ईयर के जीके के सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज के इस वीडियो सेशंस में हम लोग देखने वाले हैं जो SSC MTS का एग्जामिनेशन 6 अक्टूबर 2017 को first shift, second shift and third shift में कंडक्ट हुआ था और इन तीनों शिफ्ट को मिलाकर जितने भी जीके जीएस के क्वेश्चंस बने थे आज के इस वीडियो सेशंस में देखने वाले हैं। ये जितने भी आप स्क्रीन पे क्वेश्चन देख रहे हैं ये 100% रियल और ऑथेंटिक्स है। फ्रेंड्स, यदि आप 3 अक्टूबर 2017 से लेकर 31 अक्टूबर 2017 तक जो SSC MTS का एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ था उसका ऑफिशियल पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको टेलीग्राम पर 79.4 MB का एक PDF मिल जाएगा जो आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। इस PDF को आप लोग डाउनलोड करके आप लोग ऑफिशियल पेपर डाउनलोड कर लीजिएगा। वहीं से मैं आप सभी को GK gs का डे वाइज सभी कलेक्शन दे रहा हूं ताकि आने वाले SSC MTS examinations के लिए ये सभी क्वेश्चंस काफ़ी हेल्पफुल रहे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्रॉपर ढंग से शिफ्ट वाइज सभी क्वेश्चंस को इंक्लूड कर दिया हूं। और देखिए, मैं जो पुराने करेंट्स के क्वेश्चंस है उसको मैं स्किप कर दिया हूं क्योंकि उसे पढ़ने का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। आप लोग लेटेस्ट लगभग छः मंथ पहले का आप लोग करेंट्स अफेयर को देखिएगा क्योंकि वहीं से क्वेश्चंस आएगा। जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है उसी को मैं इंक्लूड किया हूँ। तो चलिए फ्रेंड, देरी ना करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, जो कैंडिडेट 3 अक्टूबर से लेकर 5 अक्टूबर तक नहीं देखे हैं शिफ्ट वाइज क्वेश्चंस को, आप लोग प्लेलिस्ट को जरूर चेक कीजिएगा और वीडियो को वॉच कीजिएगा। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था आईडीए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशंस होता है। क्वेश्चन सेकंड देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में शपथ के बारे में बताया गया है, तो अनुसूची तीसरा में, तीसरी अनुसूची में शपथ के बारे में बताया गया है। थर्ड देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंतराल मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार है, तो ये अनुच्छेद 22 में बताया गया है कि कोई भी यदि व्यक्ति है, यदि उसे गिरफ्तार किया जाता है तो 24 घंटा के अंतराल में उसे उसे मजिस्ट्रेट के पास पेश करना होता है। कोई भी आपको पुलिस गिरफ्तार करेगा तो 24 घंटा के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने ले जाएगा, यदि नहीं ले जाता है तो आप उस पर उसके कंप्लेन कर सकते हैं। मोहम्मद तुगलक द्वारा दिल्ली से अपनी राजधानी कहाँ बदली थी, तो दौलताबाद बदली थी। क्वेश्चन फाइव देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी किस भारतीय शहर में पहली बार आई, तो सूरत आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। सिक्स देखिए, प्रमुख यामोत्तर का मान कितना होता है? तो ये जीरो डिग्री देशांतर होता है। क्वेश्चन सेवन देखिए, अगस्त 2006 के बाद प्लूटो ग्रह को क्या कहा गया? तो उसे बौना ग्रह में शामिल कर दिया गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसे आप लोग देखिएगा। जो भी सीरीज चल रहा है ना, ये देखिए प्रीवियस क्वेश्चंस पढ़ने से काफ़ी बेनिफिट्स होता है। एक तो लेवल की जानकारी मिलता है और दूसरा कई बार रिपीटेड हो जाते हैं ये सारे क्वेश्चंस, तो इसलिए देखिएगा। निम्न में से जैव घटक कौन है? ऑप्शन था पौधा, जंतु, मिट्टी। तो जैव में आते हैं पौधा, जंतु, तो एक और जो फर्स्ट और सेकंड है ये आंसर हो जाएगा। नाइन्थ देखिए, आहार नाली में पेशीय संकुचन डैश कहलाती है, तो क्रमाकुंचन कहलाता है। क्वेश्चन टेन देखिए, ऊंचाई वाले स्थान पर रहने वाले लोगों में लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या बढ़ जाती है, क्यों? तो ये पर्वतों पर ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है, इसलिए क्या होता है ना, ब्लड होता है ना वो बढ़ जाता है, उनका जो सर्कुलेशन होता है। अब देखिए क्वेश्चन देखिए इलेवन, इंद्रधनुष की एक प्राकृतिक प्राकृतिक परिघटना है जो प्रकाश के डैश से है, तो ये विक्षेपण से संबंधित है। इंद्रधनुष की जो घटना आपने देख, देखे होंगे। ट्वेल्व देखिए, कौन सा एक कंप्यूटर नेटवर्क का हिस्सा नहीं है? देखिए कौन ऐसा, कौन सा एक कंप्यूटर नेटवर्क का हिस्सा नहीं है? ब्रिज ये तो है, तार, मोडेम ये सब, ये माउस जो है ना ये कंप्यूटर नेटवर्क का हिस्सा नहीं है। थर्टीन देखिए, परमाणु के उप परमाणु कण डैश होते हैं, कौन कौन होते हैं उप परमाणु कण? तो प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, ये सभी उप परमाणु कण हैं। फोर्टीन देखिए, आणविक आकर्षण जिस अवस्था में मौजूद होता है वह डैश होता है, तो वो होता है ठोस अवस्था। क्वेश्चन फिफ्टीन देखिए, किसी क्षेत्र के सभी जीव तथा वातावरण के अजैव कारक संयुक्त रूप से डैश बनाते हैं, तो परितंत्र बनाते हैं। क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन, सर्वप्रथम प्रकाश की गति को किसने मापा था? तो ओलॉस रोमर ने नापा था। सेवनटीन देखिए, हेना सिद्धू किस खेल से जुड़ी हुई है? शूटिंग से जुड़ी हुई है। क्वेश्चन एटीन देखिए, फड़ चित्रकारी एक प्रकार की डैश आधारित चित्रकारी है। ऑप्शन था कलम, scroll, brush, none of these, तो स्क्रॉल आंसर हो जाएगा। फड़ चित्रकारी एक स्क्रॉल आधारित चित्रकारी है। नाइनटीन देखिए, टेल ऑफ टू सिटीज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो चार्ल्स डिकेंस है। ट्वेंटी देखिए, भारतीय भारतीय और रूस के रूसी नौसेना के बीच एक साक्षात्कार समुद्री अभ्यास कौन है? मतलब भारत और रूस के मध्य होने वाला जो समुद्री अभ्यास है वो इंद्र के नाम से जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए बाकी जो पांच क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट नहीं थे, मतलब क्या बोलते हैं, बहुत ही पुराने करेंट्स के क्वेश्चन थे और कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जो आपके एग्जामिनेशन पे कभी देखने को नहीं मिलेगा। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रति व्यक्ति आय क्या है? तो प्रति व्यक्ति आय जो होता है वो औसत आय होता है। जीडीपी में डी का मतलब क्या होता है? तो डोमेस्टिक होता है। इसका फुल फॉर्म होता है जीडीपी का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट।
क्वेश्चन देखिए थर्ड, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं? ग्यारह आंसर्स हो जाएगा। फोर्थ देखिए, भारत में सर्वोच्च कानून बनाने वाली संस्था कौन है? तो भारत की जो संसद है ना, यही कानून बनाने वाली संस्था है। अब देखिए यहाँ पर मेला मैच करने के लिए आया था, एक तरह से शब्द दिया गया था, उसका अर्थ बताना था, सही अर्थ क्या है। तो दीवानी या भू राजस्व एकत्र करने का अधिकार होता है। फौजदारी अदालत क्या होता है? यह एक आपराधिक न्यायालय होता है, इसका अर्थ। और देखिए जजिया, इसका अर्थ होता है तीर्थ यात्री कर, तो ये सही था। सिख देखिए, अकबर के शासन में राजस्व व्यवस्था को क्या कहा जाता था? तो जब्त के जब्त के नाम से जाना जाता है अकबर के शासन में राजस्व व्यवस्था को। सेवन देखिए, दक्षिणी अयनांत के समय दक्षिणी गोलार्ध में कौन सी ऋतु होती है? तो ग्रीष्म ऋतु होती है। एट देखिए, कौन सी अक्षांश रेखा एशिया से होकर गुजरती है? तो सिंपल क्वेश्चन, कर्क रेखा है। नाइन देखिए, विटामिन के का क्या कार्य होता है? तो ये रक्त का थक्का जमाने में काम करता है। क्वेश्चन टेन देखिए, टेंडन डैश जोड़ता है, तो ये हड्डियों को पेशियों से जोड़ता है। क्वेश्चन इलेवन देखिए, रक्त दाब क्या होता है? तो ये धमनियां और सिरों की भित्तियों पर रक्त का दबाव करता है, इसलिए रक्त दाब होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व, समय का मूल मात्रा क्या होता है? सिंपल क्वेश्चन सेकंड होता है। थर्टीन देखिए, बल्ब में पतला तार जिससे विद्युत धारा के प्रवाहित होने पर वह दीप्त होता है, उसे क्या कहते हैं? उसे फिलामेंट कहा जाता है। फोर्टीन देखिए, पृथ्वी के भूपटल में सबसे प्रचुर मात्रा में धातु कौन सा होता है? तो एल्युमिनियम पाया जाता है, आप सभी जानते हैं। फिफ्टीन देखिए, शीशे की पेंसिल की नोक, जो पेंसिल का नोक होता है वो किसका बना होता है? तो ग्रेफाइट आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। सिक्सटीन देखिए, डायनामाइट का आविष्कारक कौन थे? तो अल्फ्रेड नोबेल थे, ठीक है। सेवेंटीन देखिए, द्युति चंद्र किससे जुड़ी हुई है? तो सौ मीटर दौड़ से संबंधित है। अब थर्ड शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्यवसाय शुरू करने के लिए आवश्यक वित्त क्या कहलाता है? तो पूंजी कहलाता है। आप सभी जानते हैं कोई भी व्यवसाय आप स्टार्ट कर रहे हैं तो उसके लिए आवश्यक वित्त यानी क्या होता है? पूंजी होता है। सेकंड देखिए, भारत में उत्पादन का कौन सा घटक प्रचुर मात्रा में है? तो देखिए प्रचुर मात्रा में श्रमिक है उत्पादन करने के लिए। थर्ड देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में राज्य के नाम तथा संघ राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है? तो पहली अनुसूची में राज्यों के संघ यानी राज्यों के जो भी नाम और संघ के क्षेत्र हैं उनके बारे में बताया गया है। फोर्थ देखिए, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में जीवन की जीवन तथा दैहिक दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार की व्याख्या किया गया है? तो अनुच्छेद 21 में किया गया है। फाइव देखिए, मौर्य वंश के ऐसे कौन सा शासक थे जिन्होंने अभिलेख द्वारा जनता को अपने संदेश पहुंचाने का प्रयास किया था? तो वो थे मौर्य वंश के अशोक शासक, ठीक है, जिन्होंने अभिलेख द्वारा मतलब अपने भी संदेश को पहुंचाने का काम किए थे।
सिक्स देखिए 1905 से पहले ब्रिटिश भारत की सबसे बड़ा प्रांत कौन सा था? तो बंगाल था। सेवन देखिए पृथ्वी कितने समय में एक डिग्री घूम जाती है? तो चार मिनट में एक डिग्री घूम जाती है। एट देखिए आठ ग्रहों में बृहस्पति सूर्य से कौन सा स्थान पर स्थित है? तो पांचवें स्थान पर स्थित है। नाइन देखिए कौन सा एक जलीय आवास का एक उदाहरण नहीं है? जलीय आवास का उदाहरण नहीं है तो देखिए जलाशय ये तो उदाहरण है, दल दल ये भी, झील ये सभी क्या है, ये जलीय आवास का उदाहरण है, जबकि वन नहीं है, तो यही आंसर हो जाएगा। टेन देखिए फ्लोएम सदैव प्रवाहित होता है, कहाँ होता है? तो कार्बोहाइड्रेट स्रोत से कार्बोहाइड्रेट कुंड तक प्रवाहित होता है फ्लोएम। इलेवन देखिए रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक थ्रोम्बोप्लास्टिन का स्रवण डैश करता है, तो प्लेटलेट्स करता है। ट्वेल्व देखिए पृष्ठ से परावर्तन के पश्चात यानी पृष्ठ से परावर्तन के बाद वापस आने वाली प्रकाश किरण को क्या कहा जाता है? तो परावर्तित किरण कहा जाता है। सिंपल आपने टेंथ में पढ़ा है। थर्टीन डैश एक सुरक्षा युक्ति है जो विद्युत परि, परिपथ की क्षति तथा संभा, संभावित आग के प्रति सुरक्षा प्रदान करती है। तो जो फ्यूज में होता है ना, आप सभी देखे होंगे घर में जो मेन बोर्ड होता है इसमें फ्यूज लगाया जाता है ताकि कोई भी क्षति हो और आग लगने की संभावना हो तक तो फ्यूज टूट जाता है और मतलब सारे जो भी वायर वगैरह है वो बच जाता है। तो फ्यूज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। फोर्टीन देखिए कौन सी कार्य कंप्यूटर के ए एल यू द्वारा किया जाता है? तो अंक गणित तथा तर्क संगत ऑपरेशन दोनों में A L A L U द्वारा किया जाता है। फिफ्टीन देखिए गर्म करने पर ठोस सीधा गैसीय अवस्था में परिवर्तित होता है, इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ऊर्ध्वापातन कहा जाता है, आप सभी पढ़े हैं। सिक्सटीन देखिए कौन सी न्यूनतम संकुचित है? न्यूनतम संकुचित है तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो ठोस है ना ये न्यूनतम संकुचित होता है। अब देखिए सेवेंटी शिकारी एक जीव है जो अपने डैश को खाता है, तो कोई भी शिकारी क्या करता है? अपने शिकार को खाता है। कोई भी शिकारी, मान लीजिए अगर इंसान है, जानवर है, तो अपने शिकार को, जो भी उसका शिकार होता है वो अपना शिकार को ही खाता है। एटीन देखिए फोटो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक प्रभाव की घटना की खोज किसने किया था? तो हेनरिक हर्ट्ज ने किया था फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की घटना का खोज। उसके बाद देखिए नाइनटीन किस राज्य में पटचित्र चित्रकारी पाई जाती है? ओडिशा राज्य में पाई जाती है पटचित्र पटचित्र चित्रकारी। ये कई बार पूछा गया है। तो देखिए फ्रेंड्स मैं बहुत ही कम समय में आप सभी को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट के सभी क्वेश्चंस करा दिया हूँ। आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा। मैं आप सभी को तीन अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर तक को सभी शिफ्ट वाइज क्वेश्चंस मैं करा दूंगा। ये सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और ऐसे मैं 2019 के सभी शिफ्टों का एनालिसिस दे चुका हूँ, ऑफिशियल पेपर भी अपलोड कर दिया हूँ टेलीग्राम पे। तो प्ले लिस्ट को जरूर एक बार विजिट कीजिएगा, वहाँ पे इसी तरह हैंड नोट्स के माध्यम से आपको सभी क्वेश्चंस कराया हूँ। तो फ्रेंड्स आप इसका पीडीएफ जरूर डाउनलोड कीजिएगा टेलीग्राम से जुड़ के। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट शिफ्ट में, यानी सात अक्टूबर 2017 के तीनों शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस को देखेंगे।
तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए आप सभी को मेरा जय हिंद।